कॉंग्रेस के पास 125 विधायकों का समर्थन है ये कहना है कॉंग्रेस की राजसभा उमेदवार निरश डांगी का डांगी ने कहा कि सभी विधायकों से चर्चा की गई है किसी तरह की कोई भी नाराज़की नहीं है सभी एक जुट है तो वही नीरश डांगी से खास बाचरी की समवारा था दिनेश कसाना ने हमारे निर्दलिय विधायक हैं और दूसरे दल हैं पूरी 125 की संख्या एक जुट है और मैं समस्ता हूं कि इस आकड़े के सामने जहां भारते जंता पार्टी मात्र बहत्र विधायकों के साथ हैं क्यों उन्होंने चौथा केंड़ेट खड़ा किया यह समस्य पर हैं निश्च हैं देखे खरीद फरोग की अगर कोशिश नहीं करते वो तो उनको चौथा केंड़ेट लाना ही नहीं चाहिए था बहुत साफ है पूरे देश के अंदर हालात सामने हैं कोई राजस्थान पहला प्रदेश नहीं हैं जहां पर इस तरह की परिस्तितियां हैं पूरे देश के अंदर खरीद फरोग तोड़ फोड़ उन्होंने करी है सामने दिखरे यह जनता समझ रही इन चीजों को और राजस्थान में इन चीजों से बचा जा सके इसलिए सावचेत रहना में समस्तों की अच्छा रहता है फिर भी राजस्थान के अंदर दोनों सीटों के पर यह कितने विदाय कॉंग्रेस के पकिश मैं देखिये मैंनेमी आपको कितनी उमीद कि दोनों सब्सक्राइब को 100% इसमें कोई शंशय वाला कोई प्रशने नहीं है, क्योंकि संख्यावल बहुत अंतर वाला है, छोटा मोटा अंतर होता तो भी हम समस्ते की कोई बदमाशी हो सकती है, यहां बदमाशी की कोई गुंजाइश नहीं है, कॉंग्रेस एक जुट है, समर्तित जो दल है, समर्तित जो इंडिपेंड़ विधायक है, वो भी सब एक जुट है, एक जुटता का परीशे है, वो सब दे रहे हैं, लगातार में संपक्त में हो उनके, दूसरे सीनियर लीडर्स हमारे कॉंग्रेस के वो भी संपक्त में है, और निशित रूप से दोनों उमीदवारों की शर्तिया जीत होगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी.